Supreme Court के आदेशों को किनारे लगाना Arvind Kejriwal को भारी पड़ गया। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने केजरीवाल को झटका देते हुए उनकी बनाई स्टैंडिंग कमेटी को भंग कर दिया। राजनिवास की तरफ से बताया गया कि LG ने आपराधिक केसेस की जांच और उनके अभियोजन में गुणवत्ता सुनिश्चित किए जाने को लेकर यह फैसला किया है। उपराज्यपाल की तरफ से कहा गया कि यह स्टैंडिंग कमेटी साल 2014 के Supreme Court के निर्देश का उल्लंघन है। LG कार्यालय की तरफ से नोट शेयर कर बताया गया कि दिल्ली के LG VK Saxena ने आम आदमी पार्टी सरकार द्वारा बनाई गई मौजूदा स्टैंडिंग कमेटी को भंग कर दिया है ताकि क्रिमिनल केसेस और उनका अभियोजन गुणवत्तापूर्ण तरीके से पूरा किया जा सके। उपराज्यपाल ने इस बात पर गौर किया कि ये साल 2014 के Supreme Court के निर्देश और केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों के खिलाफ जाकर केजरीवाल की सरकार ने अपनी मर्जी से स्टैंडिंग कमेटी बनाई थी। उपराज्यपाल ने इस बात पर गौर किया कि ये साल 2014 के Supreme Court के निर्देश और केंद्र सरकार के दिशा निर्देशों का उल्लंघन है। मौजूदा स्टैंडिंग कमेटी के प्रमुख standing counsel criminal Delhi high court थे और एडिशनल स्टैंड काउंसिल एक सदस्य के तौर पर थे। इसी के साथ उपराज्यपाल ने स्टैंडिंग कमेटी के फिर से गठन को मंजूरी दी है। इसके अध्यक्ष के तौर पर additional chief secretary, principal secretary home अध्यक्ष के तौर पर और principal secretary law, director prosecution के तौर पर स्पेशल कमिश्नर ऑफ पुलिस सदस्यों के तौर पर होंगे। इस कमेटी को भंग किए जाने पर अभी दिल्ली सरकार की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है। सक्सेना ने इस बात पर भी गौर किया कि मौजूदा स्टैंडिंग कमेटी के बने रहने की कोई वजह नहीं है। इसके पूर्वाधिकारी भी इस पर आपत्ति जता चुके हैं। उपराज्यपाल की तरफ से कहा गया कि 11 मई 2017 को उनके पूर्वाधिकारी अनिल बैजल ने आदेश दिया था कि इस कमेटी के गठन की समीक्षा की जाए और शीर्ष अदालत के द्वारा दिए गए दिशा निर्देशों के तहत लाया जाए। इसके अलावा उन्होंने 19 फरवरी 2018, 22 जून 2018, 18 अक्टूबर 2018 और 31 मई 2019 को दोबारा इस पर ध्यान दिलाया। हालांकि कमेटी के पुनर्गठन को लेकर कोई प्रपोजल नहीं सौंपा था। दिल्ली सेवा बिल कानून 2023 के अस्तित्व में आने के बाद एडिशनल चीफ सेक्रेटरी गृह ने स्टैंडिंग कमेटी के पुनर्गठन की सिफारिश की थी। सिफारिश में कहा गया था कि एडिशनल चीफ सेक्रेटरी होम को बतौर चेयरमैन और प्रिंसिपल सेक्रेटरी लॉ और डायरेक्टर प्रोसिक्यूशन निदेशालय और स्पेशल सीपी के सदस्यों के तौर पर शामिल किया जाए। 2014 में Supreme Court ने प्रत्येक राज्यों के गृह विभागों को निर्देश दिया था कि वो पुलिस अधिकारियों और अभियोजन विभागों के साथ स्टैंडिंग कमेटी का गठन करें, लेकिन केजरीवाल ने ऐसा नहीं किया। उपराज्यपाल के द्वारा स्टैंडिंग कमेटी को भंग किए जाने के बाद अब दिल्ली में Supreme Court के दिशा निर्देशों के आधार पर स्टैंडिंग कमेटी के गठन का रास्ता साफ हो गया है। Bureau report, news of India.